को जोहार। घर नहीं है जहां सरकार का एक भी योजना का लाभ ना मिल रहा हो। हम लोग की बच्चियां यहां पर सावित्रीबाई फूले योजना के तहत आज हम लोगों ने पूरे राज्य में 8 लाख के लगभग बच्चियों को सावित्रीबाई फूले योजना का लाभ दिया है। और योजना पहले हम लोगों ने दो बच-, दो बेटियों के लिए बनाया था, लेकिन अब घर में 2, 3, 4 भी बेटी रहेगी तो सबको सावित्रीबाई फूले योजना हम देंगे। अब उसमें कोई बाध्यता नहीं रहेगा, क्योंकि हमारा गांव का लोग इतना गरीब, बूढ़ा, इतना लोग थका पिटा है बेचारा कि अपना बाल बच्चा लोग का बोझ भी नहीं उठा पाता। बेटियां जितने भी हैं वो सब 7वीं 8वीं 9वीं पढ़ती नहीं है कि उसके लिए लोग दूल्हा ढूंढने लगता है। हम उन माँ बाप से हाथ जोड़ के विनती करना चाहेंगे, अब बेटी बोझ नहीं होगी और इसीलिए हमने ये योजना लाया है। और जितने भी 8वीं 9वीं 10वीं क्लास की बच्ची है सबको हम सावित्रीबाई फूले योजना से जोड़ेंगे और 12वीं पास करने के बाद आगे का पढ़ाई का भी पूरा का पूरा खर्चा राज्य सरकार देगी। ये हमने आपके लिए कानून बनाया। तो इसलिए बेटी को अब स्कूल छुड़ाने का जरूरत नहीं है। अभी हम उत्कृष्ट विद्यालय बना रहे हैं। पहले चरण में 80 स्कूल को हम लोगों ने चालू किया है। आगे जाकर के इसकी संख्या 5000 होना है, जहां प्राइवेट स्कूल के बराबर की पढ़ाई होगी, जहां उच्च शिक्षा प्राप्त शिक्षा, शिक्षक लोग भी वहां पर अपना योगदान देंगे। इसी तरीके से हम सभी बच्चों को जो दसवीं, न-, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं पास कर रही है या कर रहा है, जो हमारे बच्चे हैं, वो बच्चे सभी को एक गुरुजी क्रेडिट कार्ड भी हम दे रहे हैं।
और वो गुरुजी क्रेडिट कार्ड जिन बच्चों के पास होगा, आपको पता है डॉक्टर इंजीनियर पढ़ने के लिए लाखों रुपया खर्चा होता है। आप डॉक्टर पढ़ने के लिए, इंजीनियर पढ़ने, पढ़ने के लिए, वकील पढ़ने के लिए, पत्रकार बनने के लिए हमारे बच्चों को अगर दो लाख, चार लाख, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख रुपया भी खर्चा होगा तो उस गुरुजी क्रेडिट कार्ड के माध्यम से उनको आर्थिक सहायता भी दिया जाएगा। आज कौन सपना देखता था कि हमारा बच्चा विदेश में जाके पढ़ेगा? आज जाके देखिए, इस देश का पहला ये राज है जहां सरकार अपने खर्चे पर बिना किसी गारंटी पर हमारे अपने बच्चों को विदेश में ले जाके पढ़ा रहे हैं। आज पचास बच्चे वहां शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। कई लोगों को तो वही नौकरी लग गया, कई लोग यहां अपने अपने विभिन्न क्षेत्रों में नौकरी में चले गए और समाज और राज्य और देश को मजबूत करने में लगे। तो कई ऐसी चीजें आप लोग इनका लाभ लें। इसीलिए मैं बहुत ज्यादा नहीं कहते हुए आज आपके इस जिला में सिर्फ और सिर्फ दुमका जिला में जो गांव का सड़क है, जो बहुत वर्षों से टूटा फूटा रहता था और विभाग में भी लंबा लंबा लाइन में कतार में बेचारा वो सड़क कब बनेगा, कब आवंटन आएगा, इसके इंतजार में पड़ा रहता था और पूरा सड़क चलने की स्थिति पे नहीं था। आज लगभग हम लोगों ने दुमका जिले में ग्रामीण सड़क आठ सौ किलोमीटर ग्रामीण सड़क की स्वीकृति दी है, जो लगभग साढ़े छह सौ करोड़ रुपए का बनेगा। और तो और जो सड़क विभाग है, पथ निर्माण विभाग है, उसके माध्यम से लगभग साढ़े छह सौ किलोमीटर बनेगा, जिसका लागत लगभग एक हजार करोड़ रुपया होगा। और वो इसलिए हम बना रहे हैं कि हमारा गांव का जुड़ाव शहर से आज भी कटा हुआ है। कई लोग अपने बाल बच्चों की बेहतर भविष्य के लिए गांव से उठ करके शहर में भाड़े में घर पे रहना पड़ता है, मजदूरी करना पड़ता है, भाड़ा देने के लिए मजदूरी करना पड़ता है बच्चों को पढ़ाने के लिए। लेकिन अब उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब हम लोगों ने मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना प्रारंभ किया है, जो सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में चलेगा।
अब गांव से आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और तो और उस बस के अंदर बूढ़ा बुजुर्ग, महिलाएं, स्कूल की, कॉलेज की छात्र छात्राएं मुफ्त सफर करेगी। ये हम लोगों ने उस नियम में डाला है। तो जो याद आ रहा है मैं आपको बता दे रहा हूं, आप सबको पता है यहां हम लोग एक सिंचाई के लिए भी मेगा लिफ्ट इरिगेशन लगा रहे हैं। इस प्रदेश में सिंचाई को लेकर एक नई तकनीक से कैसे सिंचाई हो, इसका पहला जो योजना है वो हम लोगों ने दुमका जिले के मसलिया प्रखंड से शुरू किया है। और इसमें हजारों एकड़ जमीन खेती होगी, जहां आज सिर्फ बारिश के समय में खेती होती थी, उन सब जगहों पर आप बारह महीना खेती होगा, चाहे वो खेत हो चाहे वो टाड़ हो, दोनों जगह पर खेत होगा। तो नाते योजना बार विषय मिमिटा कते आयमा नोडे को रोड बड़ा केदा लाइव बड़ा के गया को आपे बिजली को हो सौ यूनिट बिजली आले मुफ्त ले मापे कना। राशन कार्ड हो हटी ना आयमा जायगा रे। राशन कार्ड पहल चलाओ बनाओ जो सरकार हमारे थे, इन लोग का करतूत ऐसा था कि इस राज्य की गरीब जनता की संख्या होने के बावजूद, ये राज्य देश का सबसे पिछड़ा राज्य होने के बावजूद इस राज्य में गरीबों का तेरह लाख राशन कार्ड डिलीट कर दिया। लेकिन हम लोग आए तो बीस लाख अतिरिक्त हरा राशन कार्ड बना करके लोगों के बीच में बांटने का काम हम लोग किया। और तो और आपको हम बता दें, हम लोगों ने निर्णय लिया है कि उन राशनधारियों को आने वाला समय एक किलो दाल भी उस राशन में फ्री देने का काम करेंगे। तो कई चीजें हैं, हमें लगता है कि और भी यहां शिलान्यास उद्घाटन परिसंपत्ति बटनी है। आरहों नोडे शिलान्यास उद्घाटन और आपे हो रुवड़ समय हुयन तपे यहाँ नोडे आयमा हड़ नोआ दिसोम रे मेना कोआ जा नोआ बाको नेल सहावेदा किंग दिसोम दिसोम सेन कते जा सरकार योजना है दुआर दुआर सेटेरो कना से बांग सेटेरो कना नोआ आलोन कमी मा और तहन हो नोडे चिकाते आलन सेटेरो मा ओना लगी हो नुकु षड्यंत्र को रचावे तहें। लेकिन चिंता लपिन चिंताया जब तक जीवे मिनाया नोआ दिसोम लगी जीवे मिनाया नोडरेन होड़ को लगी रेंगे नचार होड़ को लगी। और आज आप लोग के हर सुख दुख आपके सभी तकलीफों के गरीबों के आंसुओं पोंछने के लिए सरकार कटिबद्ध है। किसी भी कीमत पर हम लोग अब जिस तरीके से पहले हम लोग का नारा हुआ था, कैसे लेंगे jharkhand, लड़के लेंगे jharkhand, राज तो मिल गया, लेकिन 20 साल में लोग यहां भूख से मरने लग गया। इस राज्य से लोगों को दूसरे राज्यों में पलायन करने के लिए मजबूर होना पड़ा। हम लोग बड़ी विपरीत परिस्थिति में इस राज्य को फिर से इन षड्यंत्रकारियों के हाथ से छीनने का काम किया। और आज कोरोना जैसा महामारी में विपरीत परिस्थिति में, सुखाड़ के विपरीत परिस्थिति में हम लोगों ने अपने मजदूरों को अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग प्रदेशों में फंसे लोगों को हवाई जहाज, ट्रेन से उठा उठा करके ला करके गांव में पहुंचाने का काम किया था। सामान्य जीवन में ये लोग भूख से लोगों को मरवाया, लेकिन इतनी आपत्ति में भी, इतनी विपत्ति में भी, इतनी मुसीबत में भी एक भी मजदूर को हम लोगों ने मरने नहीं दिया। हमारे विपक्ष लगातार कुछ ना कुछ षड्यंत्र रचकर हमारा ध्यान भटकाने का प्रयास करते हैं। बहुत लोगों को आज इस उम्मीद में भी था कि शायद आज मुख्यमंत्री इस कार्यक्रम में नहीं पहुंचेगा, लेकिन चिंता मत करो, जब तक hemant Soren जिंदा है और jharkhand मुक्ति मोर्चा जिंदा है, इस राज पर बुरी नजर डालने वालों को हम लोग कभी नहीं बर्दाश्त करेंगे। इस वीर भूमि को बदनाम करने वाले लोगों को कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। बड़ी चतुराई से हमारे ही कुछ लोग, हमारे ही जात परिस का लोग, उन लोगों का एक दलाल बन करके, एजेंट बन करके हमारे योजनाओं को उनको दिखाई नहीं देता और पूरा भ्रम फैलाने में लगा है कि सरकार कुछ नहीं कर रही। हम सुनना चाहते हैं इस मंच से और इस आए हुए भीड़ से, क्या सरकार की योजनाएं, क्या बूढ़े बुजुर्गों को पेंशन मिलता है कि नहीं मिलता है? आवाज मिलता है बुजुर्गों को पेंशन? सावित्रीबाई फूले का योजना मिल रहा है?
हमारी मां बहनों को पेंशन मिलता है, धोती साड़ी मिलता है कि नहीं मिलता है बताओ। हर आदमी का जरूरत रोटी, कपड़ा और मकान। हम लोगों ने हरा कार्ड राशन दे करके बांटा। सभी गरीबों को सम्मानजनक जीने के लिए दस रुपया में धोती साड़ी बांटा। साल में दो बार हम देते हैं। और तो और गरीबों को आवास हमारे भारत सरकार ने हमें आवंटन नहीं दिया, तो हम लोगों ने अपने गरीबों के लिए उससे बेहतर आवास, ये दो कमरे का आवास देते हैं, हम तीन कमरे का आवास, अब वह आवास की योजना आपको हम देंगे। इसमें लगभग पंद्रह हजार करोड़ रुपया का खर्च आएगा। लेकिन आवेदन मुझे लग रहा है ये पंद्रह हजार करोड़ रुपया हो सकता है कि घट जाएगा, लेकिन चिंता मत कीजिए, इस हर गरीब को आवास हम उपलब्ध कराएंगे। हो सके तो इसके लिए एक साल नहीं, चार साल नहीं, पांच साल लगे, एक एक पैसा जुगाड़ करके लाएंगे, अपना अधिकार मांगेंगे। अगर आज हमारा हक अधिकार मिला होता तो इस राज के अंदर जो गरीबी है, पिछड़ापन है और पिछड़ा राज का कलंक है, उसी दिन मिट जाता। लेकिन हमारा पैसा अभी केंद्र से मिलने में जो हुज्जतें हो रही है वो आप देख रहे हैं। हक अधिकार मांगने से नहीं मिलेगा लगता है, अब छीनना पड़ेगा जैसा राज लिया है। आज हमारा एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपया का बकाया होता तो जो आज इन लोगों ने गैस का सिलेंडर, पेंशन की राशि कितने मिलती है, कई राज्य है, छत्तीसगढ़ में जाके पता कीजिए पेंशन वहां साढ़े तीन सौ टका मिलता है। बिहार में पता कर लीजिए पेंशन वहां चार सौ टका मिलता है। उड़ीसा भी पता कर लो तो पता चलेगा कि वहां भी पांच सौ टका मिलता है। लेकिन jharkhand कम से कम एक हजार रुपया देने का आज क्षमता रख रहा है। तो इसलिए साथी बहुत सारी और कार्य योजनाएं हैं, हम खाली जायजा लेने आए हैं। आज हमारे घर में आज इस राज्य का हर एक घर में सरकार की कोई ना कोई योजना है। मुझे तो मंत्री जी ने बताया, आप लोगों को मंत्री जी ने बताया होगा, इस राज्य में कई ऐसे घर अब ऐसे हो गए जहां पिताजी भी पेंशन लेता है, मां भी पेंशन लेती है और बेटा भी पेंशन लेता है। और तो और बेटी है तो सावित्री फू-, भाई फूले योजना का भी लाभ ले रहा है। ये आलम है।
तो आज कई काम और करने हमारे जो इस राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों की जो समस्या है, उन समस्याओं के बारे में हमें आपके माध्यम से, आपके आवेदन के माध्यम से इसकी जानकारी प्राप्त हो रही है, जिसके माध्यम से हम कार्य योजना बनाते हैं। आज भी इस कार्यक्रम में ढेर सारा स्टॉल लगा हुआ है, विभिन्न विभागों का, पेंशन का, आवास का, वन पट्टा का, सावित्रीबाई फूले का, पशुधन का, बिरसा हरित ग्राम का, सभी चीजों का ये लगा हुआ है, स्टॉल लगा हुआ है। और ये पंडाल यहीं पर नहीं, और भी जगह पर दूसरे पंचायतों में, पूरे राज्य में शिविर लगी हुई है। वहां वहां भी ऐसे ही भीड़ है और लोग ढूंढ रहे हैं अपनी अपनी योजनाओं को। और आज आप देखेंगे यहां बेचारा इस स्टॉल के अंदर जो ये दस बीस स्टॉल लगे हैं, इन दस बीस स्टॉलों में सबसे बुरा अगर हाल है तो पेंशन वाला का। पेंशन लेने वाला अब नहीं आता। पेंशन वाला जो अंठान अंठावन साल का है, वो बेचारा दिन गिन रहा है कि हम साठ साल कब हो जाएं, कि हमको तुरंत पेंशन आके मिल जाएगा। जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, निवासी प्रमाण पत्र, सभी चीजें ऑन the spot बनता है। तो इसलिए साथी, पूरी चीजें एक बार में नहीं बदलेगी। बीस साल इन लोगों ने <coughs> राज को ऐसे स्थिति में डाला है जहां करोड़ों करोड़ों समस्याएं आ रही हैं। इससे स्पष्ट है कि पूर्व की सरकार में ना ब्लॉक कार्यालय काम कर रहा था, ना जिला कार्यालय। आज ये पदाधिकारी जो आपके सेवा के लिए तनख्वाह लेते थे, इन लोगों ने अपनी सेवा में लगा दिया लोगों को। लेकिन आज इन पदाधिकारियों को भी इनका सम्मान देते हुए, ये भी बेचारे, इनका भी हक अधिकार छीनने में कोई कसर नहीं छोड़ा लोगों ने। इस राज्य के कर्मचारियों के भी पेंशन लूटने का प्रयास होता रहा और इस राज्य के सभी कर्मचारियों को हम लोगों ने पुनः पुरानी पेंशन देने की योजना तैयार कर दी। और आज यही कर्मचारी निडर होकर के, जहां सड़क नहीं है, आने जाने का कोई साधन नहीं है, वहां ट्रैक्टर से, बैलगाड़ी से, मोटरसाइकिल से पदाधिकारी ब्लॉक कार्यालय का कंप्यूटर और लैपटॉप ले जाके ब्लॉक आपके शिविर में बैठा हुआ है और आपकी समस्या का समाधान कर रहा है।
ऐसा उत्साह हमने कभी नहीं देखा। पूरे राज्य में दिवाली और दशहरा की तरह शिविरों में भीड़ जुट रही है। अब वो आवास का काउंटर तो इतना भारी हो गया बेचारा, फॉर्म भरते भरते थक जा रहा है। तो हमने तुरंत 24 तारीख को ये कार्यक्रम प्रारंभ हुआ, दो तीन दिन के बाद ही हमें ये जानकारी मिली। हमने कहा कि तुरंत अब आवास का दो काउंटर खोलो और सबका आवेदन लो, और जितने आवेदन आएंगे कोई आवेदन छूटे छूटना नहीं चाहिए। और इसका आकलन हम सब इकट्ठा करने के उपरांत कैसे बारी बारी अलॉट हो, इसका फॉर्मूला तैयार करेंगे। और अभी आपका दरखास्त कोई इधर उधर फेंकने वाला भी नहीं। इससे पहले के शिविर में हमें पता चला था कि दरखास्त तो आया लेकिन इधर उधर फेंक दिया। हम लोग भी पहले जब सरकार से पहले हमें भी बहुत आवेदन मिलते थे, उसमें वृद्धा पेंशन का आवेदन बहुत होता था, विधवा पेंशन का बहुत होता था, विकलांग पेंशन का बहुत होता था, लेकिन समस्या का समाधान किसी के पास था ही नहीं, तो हम लोग भी फेंक देते थे। लेकिन अब कहां वृद्धा पेंशन का आवेदन है, कहां विकलांग पेंशन का आवेदन है, कहां विधवा पेंशन का आवेदन है। और अब आपका हर एक आवेदन का ट्रैक रखा जाएगा और उसमें आप लोगों ने जरूर आप अपना मोबाइल नंबर लिखा होगा और आपका जो दरखास्त है कहां कहां घूम रहा है, किस टेबल में गया है, कहां खड़ा है, वो सारी जानकारी आपको मोबाइल के माध्यम से भी उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसलिए और ज्यादा नहीं कहते हुए इसी इन्हीं बातों के साथ अपनी बातों को समाप्त करते हैं। आरोमी दाव जहां तिना नोडे पे सौर छटेरकान यहाँ आए हुए हमारे ग्रामीणों किसान भाइयों, आप सबको मेरी ओर से इस कार्यक्रम में उपस्थिति के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूं। jharkhand के वीर शहीद अमर रहे, सबको जोहार।